hind bharat, आपकी अपनी आवाज।
नमस्कार, मैं योगेश शर्मा और हमारे खास कार्यक्रम किस्से सियासत के में आपका बहुत स्वागत है। आज किस्से सियासत के इस एपिसोड में बात करेंगे यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री Chandrabhanu Gupta की। दरअसल उत्तर प्रदेश की राजनीति में Chandrabhanu Gupta का नाम एक अलग ही पहचान रखता है। ये वो नाम है जिसने कांग्रेस को एक नई ऊंचाई तक पहुंचाया था। उनका मानना था कि जो काम करो हट कर करो। तो कैसा था Chandrabhanu Gupta का राजनीतिक और निजी जीवन, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में। यूपी के मुख्यमंत्री रहे Chandrabhanu Gupta निजी जीवन में काफ़ी कंजूस थे। वो मदद मांगने आने वालों पर पहले तो भड़क जाते, पर जब वो निराश होकर लौटने लगता तो खाली हाथ नहीं जाने देते थे। फिरोज गांधी के खिलाफ रायबरेली से चुनाव लड़े और राम मनोहर लोहिया के लंबे समय तक निजी सचिव रहे। नंदकिशोर के साथ भी एक बार ऐसा ही हुआ। उनकी बेटी की शादी तय हो गई थी, पर उनके सामने पैसे की बड़ी समस्या थी। मित्रों ने मदद की, लेकिन तब भी वो धन कम ही रह गया। नंदकिशोर ने अपने स्मरण में लिखा है कि मैं गुप्त जी के पास गया और पाँच हजार रुपये मांगे। वो भड़क गए और बोले, क्या मैं कुबेर हूँ जो देखो वो चला आता है, मेरे पास भी कुछ नहीं है। मैं भी उन्हें बड़बड़ाता हुआ लौट आया। दुखी और निराश होकर कॉफी हाउस में बैठ गया। लगभग दो घंटा हो गया। तभी प्रकाश मेहरोत्रा, जो बाद में राज्यसभा सदस्य और असम के राज्यपाल भी बने, वो कॉफी हाउस के अंदर आते दिखे। सीधे मेरे पास आए और मुट्ठी में पकड़े रुपए मुझे देते हुए बोले, गुप्त जी ने पाँच हजार रुपये आपके लिए भिजवाए हैं, रख लो। फिर उन्होंने पाँच सौ रुपये अपने पास से मुझे दिए, जिसके बाद मैं उनकी तरफ सवालिया निगाहों से देखने लगा तो बोले, तुम्हारे नाराज होकर चले आने के बाद संयोग से मैं उनसे मिलने पहुंचा तो देखते हुए बोले, तुमसे बात नहीं करना चाहता, क्योंकि पाँच हजार रुपये ना मिलने के कारण नंद किशोर अभी अभी मुझसे नाराज होकर चला गया है। उसकी बेटी की शादी है, लेकिन रुपए न होने के कारण मैं उसकी मदद नहीं कर पाया। उसकी पुत्री की शादी कैसे होगी, मेहरोत्रा ने बताया। इसके बाद मैंने लोगों से पाँच हजार रुपये एकत्र कर उन्हें दिए तो उन्होंने मुझे तुम्हारे पास भेजा। मेरी आंखों में आंसू आ गए।
बताया जाता है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में Chandrabhanu Gupta का बोलबाला था, जिसके चलते उत्तर प्रदेश की जनता उन्हें काफी पसंद भी करती थी। हालांकि उनकी सामाजिक लोकप्रियता को जवाहरलाल नेहरू पसंद नहीं करते थे। कहा जाता है कि यूपी कांग्रेस में उनका इतना दबदबा था कि विधायक पहले चंद्रभानु के सामने नतमस्तक हुआ करते थे। फिलहाल किस्से सियासत के इस एपिसोड में इतना ही। देखते रहें hind bharat news.
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें hind bharat. लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।